हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का study 5.6 में। आज हम आप सभी लोगों को kosthak ka niyam यानी कोष्ठक के प्रश्न कैसे सॉल्व किए जाते हैं बहुत ही आसान तरीके से आपको बताएंगे, आपको समझ में भी आ जाएगा। तो सवाल को सॉल्व करने से पहले कुछ आप लोग बेसिक चीज़ सीख लीजिए। यहाँ पर देखिए जो इस प्रकार का चिन्ह आपको कहीं दिखाई दे, जैसे देखिए आठ माइनस दो के ऊपर इस प्रकार से एक रेखा खींची गई है, तो इसे आप क्या बोलते हैं, इसे हम रेखा कोष्ठक बोलते हैं। तो सवाल में अगर कहीं भी रेखा कोष्ठक है तो सबसे पहले उसी को सॉल्व किया जाता है। इसके बाद इस तरह का अगर आपको ब्रैकेट दिखे तो ये आपका छोटा कोष्ठक है। रेखा कोष्ठक के बाद इसको सॉल्व किया जाता है, इसके बाद इसको सॉल्व किया जाएगा, ये आपका मझला कोष्ठक है। इसके बाद लास्ट में जो है आपका बड़ा कोष्ठक है और लास्ट में बड़ा कोष्ठक को सॉल्व किया जाता है। लेकिन बड़े कोष्ठक को देखते हुए इन सभी को सॉल्व किया जाता है। जैसे देखिए प्रश्न में यहाँ पर बड़ा कोष्ठक है और लास्ट में बड़ा कोष्ठक लगा हुआ है, तो जब भी बड़ा कोष्ठक के अंदर जो जो कोष्ठक होंगे हमेशा पहले उन्हीं को सॉल्व किया जाएगा। आप इसको पहले सॉल्व करेंगे तो थोड़ा आपको असुविधा भी होगी और नियम के तहत या सही नहीं माना जाता। तो प्रश्न है आपका, देखिए बारह माइनस पाँच है छोटा कोष्ठक के अंदर, गुणे का चिन्ह है, फिर बड़ा कोष्ठक है सिक्स प्लस, फिर मझला कोष्ठक है three plus, eight minus two के ऊपर रेखा कोष्ठक है, फिर आपका मझला कोष्ठक है, फिर बड़ा कोष्ठक बंद है। तो सबसे पहले किसको प्रश्न में सॉल्व किया जाएगा, इस बड़े कोष्ठक के अंदर जो रेखा कोष्ठक है उसको सॉल्व किया जाएगा। आशा करता हूँ आप मेरी बात को समझ पाए होंगे और सेम चीज़ें उसी तरह से उतारती जानी है। यहाँ पर बारह माइनस पाँच है, कुछ लोग इसको अगर पहले लिख लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन आप नियम के तहत चलिए। बारह माइनस पाँच लिखा हुआ है तो बारह माइनस पाँच लिख दीजिए। इसके बाद ब्रैकेट लगा दीजिए, गुणे का चिन्ह है, गुणे का चिन्ह लगाइए, बड़ा कोष्ठक का चिन्ह है, फिर इसके बाद सिक्स प्लस मझला कोष्ठक है, फिर तीन लिखा हुआ है, फिर प्लस का चिन्ह है, प्लस लगा दीजिएगा। अब देखिए आठ माइनस दो को अब आपको सॉल्व करना है, क्योंकि बड़ा कोष्ठक के अंदर जो आपका रेखा कोष्ठक है उसको आपको पहले सॉल्व करना है। तो आठ में से दो गया आपका कितना आ जाएगा, आपका सिक्स आ जाएगा। तो यहाँ पर जब सिक्स लिख लेंगे तो रेखा कोष्ठक खत्म हो गया, उसको लगाने की आवश्यकता नहीं होगी। फिर इसके बाद मझला कोष्ठक है, मझला कोष्ठक लगाइए, फिर बड़ा कोष्ठक का चिन्ह आप आसानी से लगा देंगे। इसके बाद आपको देखिए क्या करना है, बारह माइनस पाँच है, इसको अभी भी उसी तरह से लिख दें बारह माइनस पाँच। गुणे का चिन्ह है, गुणे का चिन्ह लगाइए। बड़ा कोष्ठक के अंदर आप देखिए मझला कोष्ठक आपको दिखाई दे रहा है, तो अब आपको मझला कोष्ठक सॉल्व करना है, फिर इसके बाद जाके आपके बड़ा कोष्ठक सॉल्व करेंगे। तो बड़ा कोष्ठक का चिन्ह है, बड़ा कोष्ठक लगाइए, सिक्स प्लस लिखा हुआ है, सिक्स प्लस लिख दीजिए। मझला कोष्ठक के अंदर थ्री प्लस सिक्स लिखा हुआ है, तो तीन धन छः आप कितना का होगा आपका नौ हो जाएगा। तो जब नौ आप लिख देंगे तो आपका मझला कोष्ठक खत्म हो जाएगा। लास्ट में बड़ा कोष्ठक का चिन्ह है, बड़ा कोष्ठक का चिन्ह लगा देंगे। फिर इसके बाद बारह माइनस पाँच है, इसे आप चाहें तो अभी भी कोष्ठक को यहाँ पर ख़त्म कर सकते हैं। बारह में से पाँच आप घटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा, तो यहाँ पर सात लिख दीजिए। गुणे का चिन्ह है तो गुणे का चिन्ह लगा दीजिए। इसे अगर आप अभी ना ख़त्म करते तो थोड़ा और अच्छा लग रहता।
बारह माइनस पाँच था तो बारह माइनस पाँच लिख कर कोष्ठक का चिन्ह लगाकर गुणे का चिन्ह लगाते। छः धन नौ आपका कितना होता, आपका नौ छः पंद्रह हो जाता, कितना पंद्रह हो जाता। अब आपका देखिए जब आप इसको जोड़ दिए तो आपका बड़ा कोष्ठक खत्म हो गया। अब आप क्या करेंगे, सात गुणे पंद्रह कर देंगे तो सात गुणे पंद्रह यानी पंद्रह सत्ते कितना हो जाएगा, एक सौ पाँच हो जाएगा। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ आप मेरी बात को जरूर समझ पा रहे होंगे। दूसरा प्रश्न है देखिए, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, आप लोग ध्यान से समझिएगा। हर एक प्रश्न में एक एक चीज़ आपको बताता जा रहा हूँ। दूसरा प्रश्न है अस्सी गुणे, फिर आपका बड़ा कोष्ठक है छप्पन माइनस मंझला कोष्ठक है सेवन इंटू एट प्लस आपका छोटा कोष्ठक है thirteen minus two into five, फिर आपका बंद है कोष्ठक, सारे कोष्ठक बंद हैं। तो जहाँ से बड़ा कोष्ठक शुरू हुआ है यहाँ पर बड़ा कोष्ठक का अंत हुआ है। तो इस बड़े कोष्ठक के अंतर्गत जितने छोटे कोष्ठक है सबसे पहले इसको सॉल्व किया जाता है। तो यहाँ पर आपको छोटा कोष्ठक आपको दिखाई दे रहा है, तो सबसे पहले छोटे कोष्ठक को सॉल्व करेंगे, फिर इसके बाद मझले कोष्ठक को, फिर इसके बाद बड़ा कोष्ठक को। तो सेम चीज़ें उसी तरह से लिखती जानी है। अस्सी है तो अस्सी लिख दीजिएगा, गुणे का चिन्ह है गुणे लगाइएगा। बड़ा कोष्ठक के अंतर्गत छप्पन माइनस मझला कोष्ठक सेवन इंटू एट लिखा है तो वहाँ तक लिख दीजिए, प्लस का चिन्ह लगा हुआ तो प्लस लगा दीजिए। अब यहाँ पर देखिए दिक्कत क्या लोग करते हैं, सबसे पहले क्या तेरह माइनस दो गुणे पाँच लिखा है, यानी छोटा कोष्ठक के अंतर्गत जितने चीज़ें हैं उनको सॉल्व करना है। तो लोग अगर तेरह माइनस दो पहले सॉल्व कर कर फिर इसके बाद गुणा करते हैं, वहीं पर गलतियां हो जाती हैं। तो देखिए आप लोग कोष्ठ वो चीज़ सीखे होंगे, अगर माइनस है, गुणा का चिन्ह है, फिर आपका भाग का चिन्ह है, जोड़ का चिन्ह है, तो ऐसे जब स्थिति आपकी आती है तो सबसे पहले भाग के चिन्ह को सॉल्व किया जाता है, फिर गुणे का चिन्ह, फिर आपका जोड़, फिर आपका घटाव का सॉल्व होता है। तो यहाँ पर भाग का चिन्ह नहीं है तो गुणा का चिन्ह है, तो पहले आप गुणे करेंगे इसके बाद घटाएंगे। आशा करता हूँ आप मेरी बात को समझ पा रहे होंगे। तो पाँच दूना कितना हो जाएगा, पहले आप गुणा करेंगे ना कि आप पहले घटाएंगे। तो पाँच गुणे दो आप करेंगे कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। तेरह में से जब आप दस घटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। तो यहाँ पर तीन लिख दीजिएगा। अब आपका ये कोष्ठक खत्म हो गया। ये आपका कितना कोष्ठक बचा है, मझला कोष्ठक बचा है, फिर इसके बाद बड़ा कोष्ठक है। अब आप देखिए बड़ा कोष्ठक के अंतर्गत मझला कोष्ठक है, इसको अब आपको सॉल्व करना है। सेम चीज़ें उसी तरह से लिख दीजिएगा। अस्सी है तो अस्सी गुणे, फिर इसके बाद बड़ा कोष्ठक के अंतर्गत छप्पन माइनस लिखा हुआ है तो छप्पन माइनस लिखेगा। अब यहाँ पर देखिए सात गुणे आठ प्लस तीन लिखा हुआ है, तो पहले आप गुणा करेंगे तो आठ सात कितना हो जाएगा, छप्पन हो जाएगा। छप्पन में आप तीन जोड़ देंगे क्योंकि छप्पन धन तीन है, तो छप्पन धन तीन आपका कितना हो जाएगा, आपका उनसठ हो जाएगा। तो यहाँ पर उनसठ लिख लेंगे। आपका मझला कोष्ठक खत्म हो गया। अब आपका बड़ा कोष्ठक आ गया। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर अस्सी है तो अस्सी लिखिएगा, गुणे का चिन्ह है तो गुणे लगाइएगा। छप्पन माइनस उनसठ है, यानी छप्पन माइनस उनसठ आपको घटाना है, तो उनसठ में से आप छप्पन घटा दीजिएगा, कितना आपका आ जाएगा, आपका तीन आ जाएगा। अब देखिए तीन तो आ जाएगा, लेकिन घटाते वक्त जो है आपको चिन्ह भी लगाना होगा। तो जिस भी चिन्ह के सामने वाली संख्या बड़ी होगी उसी का चिन्ह यहाँ पर लगेगा। तो माइनस के सामने देखिए उनसठ लगा हुआ है, तो यहाँ पर किसका चिन्ह लगेगा, माइनस का चिन्ह लग जाएगा। तो यहाँ पर आपका कितना आ जाएगा, माइनस तीन। अब अस्सी का गुणा आपको माइनस तीन में करना है तो कितना हो जाएगा आपका, अस्सी गुणे तीन आप करेंगे, तीन शून्य शून्य हो जाएगा, तीन आठ कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर किसका चिन्ह लगेगा, गुणा करते वक्त देखिए आपका क्या होता है, आपका ये चिन्ह नहीं देखना होगा कि जिस भी चिन्ह के सामने वाली संख्या बड़ी होगी उसी का चिन्ह लगेगा। ये सिर्फ आपको जोड़ और घटाव में देखना पड़ता है। गुणे में क्या है, अगर यहाँ पर देखिए प्लस है गुणे माइनस है तो प्लस गुणे माइनस हमेशा क्या होगा, माइनस का होगा। तो आशा करता हूँ आप मेरी बात को समझ पाए होंगे। माइनस दो सौ चालीस यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है, देखिए बहुत ही छोटा है लेकिन छोटा पैकेट बड़ा धमाका करेगा, तो आप लोग इसे ध्यान से समझिएगा। तेरह भागे चार माइनस तीन लिखा हुआ है, क्या चार माइनस तीन। तो पहले आप रेखा कोष्ठक को सॉल्व करेंगे, तो तेरह आप लिख लीजिएगा, फिर इसके बाद डिवाइड का चिन्ह है, डिवाइड करिएगा, चार में से तीन को आप घटाएंगे कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। अब देखिए तेरह भागे एक लिखा हुआ है, यानी आपको कैसे सोचना है कि तेरह में एक से भाग देना है, तो एक तेरह में कितना होगा, तेरह होगा, तो एक तेरह में तेरह होगा, तो यही तेरह आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। चौथा प्रश्न आप देखिए, माइनस थ्री प्लस है, फिर इसके बाद माइनस सिक्स डिवाइड का चिन्ह है, माइनस थ्री लिखा हुआ है। तो देखिए अब यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ छोटा कोष्ठक दिखाई दे रहा है। मैं आपको बताया कि जब ऐसा कंडीशन पैदा होता है तो सबसे पहले किसको सॉल्व किया जाता है, भाग वाले चिन्ह को, फिर इसके बाद गुणे वाले चिन्ह को, फिर इसके बाद जोड़ वाले को, फिर इसके बाद घटाव को। तो यहाँ पर आपको गुणा और घटा, गुणा का चिन्ह नहीं है तो सबसे पहले भाग को सॉल्व करेंगे, फिर इसके बाद जोड़ को, फिर इसके बाद घटाव को, क्योंकि नियम के तहत मैं आपको बता रहा हूँ तो आपको कभी भी गलती नहीं होगी। माइनस तीन है तो माइनस तीन लिख दीजिएगा, फिर इसके बाद प्लस का चिन्ह है तो प्लस लगाइएगा। अब यहाँ पर माइनस सिक्स है, डिवाइड का चिन्ह है, माइनस थ्री है, यानी छः में माइनस छः में माइनस थ्री से आपको भाग देना है। तो भाग और गुणा में क्या होता है, माइनस भागे माइनस है तो यह क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पर आप साधारण रूप से अब भाग दे दीजिएगा, छः में आप तीन से भाग दीजिए, तीन दूना कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, तो यहाँ पर आप दो लिख दीजिए, यहाँ पर प्लस दो ही होगा, माइनस भागे माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई आपको दिया दिया होगा कि माइनस तीन प्लस दो दिखाई दे रहा है, क्या माइनस तीन प्लस दो, तो माइनस और प्लस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो तीन में से दो आप घटा लीजिए, कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। रही बात यहाँ पर किसका चिन्ह लगेगा, तो जोड़ घटाव के वक्त जिस भी चिन्ह के सामने वाली संख्या बड़ी होगी उसी का चिन्ह यहाँ पर लग जाता है। तो यहाँ पर किसका चिन्ह लगेगा, माइनस का चिन्ह लग जाएगा। तो आपका आंसर कितना आएगा, माइनस एक, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ आज आपको kosthak ka niyam जरूर समझ में आया होगा। तो इसी प्रकार के मददफुल वीडियो पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।